हेलो बच्चों, मैं प्रिया राठौर आपके लिए लेकर आ गई हूँ आज का मस्त वाला और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर का, और हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ जो कि हमारा चैप्टर चल रहा है उसका एल इलेवन आज करेंगे। और जैसा कि मैंने कहा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बोर्ड के नज़रिए से कि जो बच्चे बोर्ड पे फोकस कर रहे हैं और कंपटीशन एग्जाम के लिए भी इसमें बहुत कुछ माल भरा हुआ है, बताएंगे आपको क्या-क्या है। इस पे क्वेश्चन भी आए हुए हैं कई कंपटीशन, तो दोनों ही तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो बिल्कुल इसको छोड़ना नहीं है और उतना टफ भी नहीं है, बहुत ही ईजी। तो भाई ईजी हो और मार्क्स भी दे रहा हो तो फिर वो सोने पर सुहागा हो जाता है। तो चलिए चैप्टर फ्लो आपको पता ही है क्या-क्या हमें पढ़ना है, और आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है एकल कोशिका प्रोटीन, ठीक है। और उसी के साथ हम एकल कोशिका प्रोटीन को खाद्य के रूप में प्रयोग करने के लाभ भी देखेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का मस्त वाला टॉपिक। आई होप सभी यहाँ पर धड़ाधड़ धड़ाधड़ आ गए होंगे, अ, क्लास के अंदर। देखिए अभी मैंने क्या कहा, एक ऐसी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इजी है और आपको बोर्ड के अंदर भी मार्क्स दिला रही है और कंपटीशन के अंदर भी मार्क्स दिला रही है। बताओ कितनी सारी फैसिलिटीज है। ऐसा ही ये खुद एकल कोशिका प्रोटीन भी है। नाम लग रहा होगा आपको, हमें कहा जाता है कि प्रोटीन खाओ, ठीक है। प्रोटीन के लिए हम क्या खाते हैं, दालें खाते हैं, पनीर खाते हैं, दूध से जुड़ी हुई चीजें खाते हैं, वो महंगी भी होती है। आजकल प्रोटीन पाउडर आने लग गए हैं, वो भी महंगे होते हैं। तो भाई ये एक ऐसा स्रोत है, जैसा अभी मैंने एग्जाम के लिए बताया कि एक तो सस्ता, जैसे कि मैंने कहा कि इजी टॉपिक है, एक तो सस्ता, ऊपर से ये हम जो दूसरे प्रोडक्ट खा रहे हैं यानी कि प्लांट से जुड़े हुए या एनिमल से जुड़े हुए प्रोडक्ट खा रहे हैं, उनके कंपैरिजन में दुगनी मात्रा में प्रोटीन दे रहा है, ठीक है। जैसे अभी मैंने कहा कि एक तो इजी टॉपिक, बोर्ड में भी हेल्पफुल प्लस कंपटीशन एग्जाम में भी हेल्पफुल, ऐसे ही एक तो सस्ता उनके कंपैरिजन में, साथ में अधिक मात्रा में प्रोटीन दे रहा है, प्लस अधिक मात्रा में इसको उगाया जा सकता है। नॉर्मली जिनके लिए बड़े-बड़े हेक्टर्स खेतों की जरूरत पड़ती है, बड़े-बड़े लंबे-लंबे खेतों की जरूरत पड़ती है, गायों को पालने के लिए आपने देखा ही क्या-क्या कहानियां करनी पड़ती है, उसके कंपैरिजन में ये चीप क्वांटिटी में हमारे पास जो है क्वालिटी के साथ आ जाता है, ठीक है। हमें ज्यादा पैसा भी खर्च नहीं करना पड़ता और प्लस हमारे पास प्रोडक्ट भी की मात्रा भी क्या आ जाती है, बहुत आ जाती है। अभी हम आगे देखेंगे कि किस कंपैरिजन क्या है, मैं आपको बताऊंगी कि नॉर्मल प्रोटीन जो हम खाते हैं या उगाते हैं प्लांट की फॉर्म में या पशुओं से, उसके कंपैरिजन में ये कितना ज़्यादा हमें प्रोडक्ट दे रहा है, उत्पादन दे, दे रहा है। तो शुरू करते हैं सिंगल सेल प्रोटीन को। अब सिंगल सेल प्रोटीन नाम बता रहा होगा आपको, सिंगल मतलब एक ही सेल में मिलने वाला प्रोटीन, अभी जैसे कहा नॉर्मली हम प्रोटीन कहाँ से लेते हैं, प्लांट से या तो दालों से, है ना, मटर है, चना है, है ना, या फिर एनिमल से लेते हैं। क्या वो सब एक सेल से बने हुए हैं? नहीं, प्लांट भी बहुकोशिकीय हैं, मल्टी सेल्यूलर हैं और एनिमल्स भी मल्टी सेल्यूलर हैं। मीट खा रहे हैं, चिकन खा रहे हैं, पनीर खा रहे हैं, जो भी खा रहे हो, ठीक है, वो सब मल्टी सेल्यूलर एनिमल या प्लांट से आए हुए हैं। पहले केस तो क्यों, क्योंकि ये एक छोटे सूक्ष्म जीव हैं, मतलब माइक्रोबैक्टीरियाज हैं। माइक्रोबैक्टीरिया के नुकसान तो बहुत सारे हैं, लेकिन माइक्रोबैक्टीरिया के फायदे भी बहुत हैं, ठीक है। जो सूक्ष्म जीव है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, बैक्टीरिया भी है इसमें, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे कि एल्गी, फंजाई, वो भी इसमें आएंगे। तो भाई वो एक सेल होते हुए भी, सिंगल सेल होते हुए भी हमारे लिए प्रोटीन का एक रिच सोर्स है, मतलब उनसे हमें बहुत मात्रा में प्रोटीन मिल रहा है। तो वैज्ञानिकों ने ये आइडिया लगाया कि हम क्यों ये पशुपालन कर रहे हैं। देखा ही आपने कितने सारे प्रोसीजर्स करने पड़ते हैं, पादप प्रजनन कर रहे हैं, फसलें बढ़ा रहे हैं, उनमें प्रोटीन की मात्रा बढ़ाने के लिए हम पादप प्रजनन करके आए। पढ़ा था ना हमने एक टॉपिक जहाँ पे हम खाद्य उत्पादन की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए भी पादप प्रजनन करते हैं, जंतु प्रजनन करते हैं, है ना, एनिमल ब्रीडिंग करते हैं, प्लांट ब्रीडिंग करते हैं। तो इतना सब क्यों करा जा रहा है जबकि हमारे पास ऐसे छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो उनके कंपैरिजन में हमें बहुत ज्यादा मात्रा में प्रोटीन दे रहे हैं, तो क्यों ना हम उन्हें ही उगाना शुरू कर दें। वो उग भी जाएंगे क्योंकि वो बहुत छोटे हैं, छोटी सी जगह में उग जाएंगे, प्लस ज्यादा मात्रा में प्रोटीन देंगे। तो यही है single cell protein कि छोटे-छोटे एक कोशिकीय सूक्ष्म जीवों से प्रोटीन प्राप्त करना क्या कहलाता है, एकल कोशिका प्रोटीन, या प्रोटीन के स्रोत क्या कहलाते हैं, एकल कोशिका प्रोटीन। ठीक है, चलिए और स्टार मार्क लगा दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बताती रहूंगी मैं आपको नीट में भी इस पे कैसे कैसे क्वेश्चन आए और बोर्ड के नजरिए से तो इंपॉर्टेंट पूरा के पूरा है। ठीक है, चलिए क्या है भाई एकल कोशिका प्रोटीन, जिसको हम single cell protein यानी कि शॉर्ट में एससीपी का अर्थ सूक्ष्म जीवों, जैसे कौन-कौन से सूक्ष्म जीव, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो ईस्ट हो, चाहे वो शैवाल हो यानी एल्गी हो, या अन्य कवक की बड़े पैमाने पर वृद्धि से प्राप्त प्रोटीन से है। ठीक है, क्या है एकल कोशिका प्रोटीन की परिभाषा कि सूक्ष्म जीव फला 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 जो भी हैं ये एक्स वाई जेड, उनकी बड़े पैमाने पर वृद्धि से प्राप्त प्रोटीन, ठीक, वो क्या हो जाएगी, एकल कोशिका। क्योंकि ये सब क्या है जनरली, अब आप बोलेंगे नहीं जो एल्गी है वो तो कहीं बहुकोशिकी भी होती है, लेकिन हम एक कोशिकीय एल्गी की बात कर रहे हैं ना। जनरली ये सब कैसे हैं, एक कोशिकीय है यानी कि यूनिसेल्युलर है।
ठीक, इसीलिए हमारे लिए ये फायदेमंद है कि इतनी बड़ी गाय पालने से तो अच्छा है कि करोड़ों सूक्ष्म जीव पाल लीजिए। ठीक है, चलिए, प्रोटीन के अतिरिक्त यह खनिज, भाई प्रोटीन तो दे ही रहे हैं, प्लस इसमें दूसरी चीजें भी हैं जैसे कि खनिज, मिनरल्स, विटामिन, अच्छे वसा यानी कि फैट भी मिलेगी इनसे हमें कुछ मात्रा में, कार्बोहाइड्रेट का भी अच्छा स्रोत हो सकता है। सारे नहीं है लेकिन कुछ हैं। ठीक है, व्यापक अर्थों में मशरूम जैसे बड़े कवकों को भी इन्हीं में शामिल किया गया है। वैसे मशरूम जो है वो कवक बहुकोशिकीय होता है। आप क्लास ट्वेल्थ में इलेवेंथ भूल गए होंगे लोग, आज बता देती हूँ आपको एक छोटी छोटी मगर मोटी बात जो आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ी होगी कि सारे कवक, भाई सारे कवक, कोई भी छूटा हुआ नहीं है, सब के सब बहुकोशिकीय होते हैं। लेकिन एक एक्सेप्शन जो है हमारे पास वो है ईस्ट। कई बच्चे ईस्ट को अभी तक बैक्टीरिया समझते हैं, नहीं, ईस्ट क्या है भाई? ईस्ट एक कवक है और ये ईस्ट हमारे खाने पीने की चीजों में बहुत उपयोग आता है। अगर बेकिंग वगैरह करते हो, अभी आने वाले हैं चैप्टर्स, तो उसमें ईस्ट से जो है फर्मेंटेशन किया जाता है, खमीर उठाया जाता है। एक कवक है, लेकिन और ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि सारे कवक बहुकोशिकीय हैं, सारे कवक मल्टी सेल्यूलर है, बट एक्सेप्शन इज ईस्ट. जो ईस्ट है वो यूनिसेल्यूलर है। ठीक है, कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सा कवक एक कोशिकीय है, ईस्ट, या फिर ऐसा चार ऑप्शन दे देंगे आपको और पूछ लेंगे निम्न में से कौन सा कथन गलत है। ऐसे टाइप के क्वेश्चंस इस पे बहुत पूछे जाते हैं, तो ये आप याद रखें। और मुझे ऐसा याद है कई बच्चे, क्योंकि आ, मैं पढ़ाती हूँ तो मुझे पता है कई बच्चे तो ईस्ट को अभी तक पढ़ने के बाद भी, इलेवन ट्वेल्थ पढ़ने के बाद भी ऐसा समझते हैं ईस्ट इज अ बैक्टीरिया. ठीक है, तो ये गलतफहमी को निकाले, बेचारे को इज्जत दे, कवक है और वो भी स्पेशल टाइप का कवक। ठीक है, चलिए, कुछ मशरूम भी इसमें शामिल है। मशरूम हम खाते हैं लेकिन वो बहुकोशिकीय है, इसलिए यहाँ पे अलग से लिखा हुआ है कि व्यापक अर्थों में, यानी कि अगर हम ब्रॉड एरिया, अगर इस single cell protein को थोड़ा सा और बढ़ाएं तो कुछ ऐसे बहुकोशिकीय कवक भी हैं हमारे पास। मशरूम भी क्या है भाई, इसको भी इज्जत दे भैया, ये भी कवक है, कवक है मशरूम, ठीक है, पता है ना क्लासिफिकेशन क्लास इलेवेंथ। तो क्या है, पढ़ा होगा आपने, तो ये भी एक कवक है और इसका भी हम उसी फॉर्म में यानी कि प्रोटीन की फॉर्म में यूज करते हैं, ठीक है। सब कुछ रिलेटेड रहता है हमेशा, क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ से भी, ट्वेल्थ टेंथ से भी, ट्वेल्थ नाइन्थ से भी, है ना, क्योंकि आपको पॉलिसी तो पता है बायो की। क्या पॉलिसी है भैया? एकल कोशिका प्रोटीन को खाद्य के रूप में प्रयोग करने के क्या लाभ हैं? पहले लाभ देखेंगे, फिर हम जो इस लेक्चर के हीरोज हैं, एक हीरो नहीं है यहाँ पे, बहुत सारे हीरो हैं, एक्टर्स हैं, उनके बारे में यानी कि एग्जाम्पल्स के बारे में बात करेंगे। उनका थोड़ा इंतजार कीजिए, सेलिब्रिटीज हैं वो भाई इतने इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात, इनकी वृद्धि अत्यंत तेजी से होती है। भाई बैक्टीरिया है, कवक है, ठीक है, इसके अंदर और एल्गी है, कितने छोटे छोटे हैं, और आपको पता है बैक्टीरिया को मल्टीप्लाई होने में सेकंड्स लगते हैं, ठीक है, सेकंड में वो ट्रिपल या फोर टाइम्स हो जाते हैं कुछ बैक्टीरिया तो। तो बहुत ही अत्यंत स्पीड से ये क्या करते हैं, गति करते हैं या वृद्धि करते हैं। इनको वही क्या कर लेंगे हम, संवर्धन माध्यम में डाल देंगे। संवर्धन माध्यम बहुत बार वर्ड आ गया है, लेकिन कई बच्चे जो नए होंगे वो कहेंगे मैम संवर्धन माध्यम क्या है। तो भाई संवर्धन माध्यम एक ऐसा माध्यम है जिसमें सभी पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो उस सूक्ष्म जीव जिसको हम उगा रहे हैं या सेल जिसको हम उगा रहे हैं उसके लिए आवश्यक है। तो भाई बैक्टीरिया जो है वो बहुत जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई करते हैं। अब मैं बार बार बैक्टीरिया बोल रही हूँ, लेकिन मतलब यही है उनका कि ये सारे बैक्टीरिया, कवक और फंजाई, है ना। तो मैं सूक्ष्म जीव बोल दूं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोल दूं तो आप समझ जाएंगे। तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म बहुत जल्दी से ग्रो करते हैं। अभी जैसे कि मैंने कहा एक सेकंड में तो ये ट्रिपल या ट्रिपल से फोर, फोर टाइम्स हो जाएंगे, ठीक है। इतनी स्पीड से ये क्या करते हैं, ग्रो करते हैं, क्योंकि इनमें मल्टीफ्यूजन है ना, बहुविखंडन जैसी क्रियाएं होती हैं, द्वि, द्विविखंडन जैसी क्रियाएं होती हैं, और बैक्टीरिया तो आपको पता है बंच में जो है बच्चे पैदा करते हैं, ठीक है। तो अत्यंत तेजी से वृद्धि करते हैं। आपकी जो गाय है, अगर हम नॉर्मल बात करें तो एक खेत में एक फसल होने में हम मिनिमम मानते हैं तीन मंथ तो लगेंगे। चने की है, गेहूं की है, जो भी फसल आप बोते हैं, मिनिमम मैं कह रही हूँ तीन महीने तो आपको एक फसल होने में लगते हैं। अब कंपैरिजन करो कि जो प्रोटीन हमें दालों से प्राप्त हो रहा है उसके लिए हमें तीन महीने लग रहे हैं। ये भाई साहब वो तीन महीने में जितना देगी उतना ये तीन मिनट में पैदा कर देंगे प्रोटीन, ठीक है। ढाई सौ ग्राम अगर हम बोले कि ये ढाई सौ ग्राम में पच्चीस टन तक क्या कर सकते हैं, प्रोटीन पैदा कर सकते हैं। अभी फैक्ट्स देखेंगे हम इनके क्यों इंपॉर्टेंट है, है ना, उनका इंतजार करते हैं थोड़ा सा, फिर उजागर करते हैं उन्हें। यह कृषि अपशिष्टों तथा अन्य उद्योगों के अपशिष्ट जैसे मोलासेस, बता रही हूं क्या है। जंतु खाद्य, पनीर का पानी, कागज व पल्प, अपशिष्ट सीवेज आदि जैसे विविध पदार्थों पर उग सकते हैं, अतः इनका उगना सस्ता होता है। ठीक है, सस्ते हैं, चीप है। गा-, फसल को उगाने के लिए क्या चाहिए? बहुत सारी आपको खाद चाहिए, सिंचाई करनी पड़ेगी। गाय से दूध निकालना है, गाय पालन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपने देखे फार्म के अंदर क्या-क्या आपको फैसिलिटी देनी पड़ेगी, अच्छा खाना, अच्छा रहना, ठीक है, जगह, डॉक्टर का रेगुलर चेकअप, इनको कोई जरूरत नहीं है। पहली बात, इनको हमें कुछ देना नहीं है। कहाँ कहाँ उग सकते हैं ये, या कहाँ कहाँ ये अपनी वृद्धि कर सकते हैं? आपको पता है बैक्टीरिया, कवक, कवक तो है ही, कौन से सेप्रोफाइट से, मरी सड़ी गली चीजों पे ही पैदा हो जाते हैं। ठीक है, बैक्टीरिया को भी ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, एक कटोरे में संवर्धन पाट दे, दे दो इनको, पेट्री डिश में लाकर, बढ़िया से इनकी ग्रोथ हो जाएगी। तो ना तो इनको ज्यादा जगह चाहिए, प्लस अपशिष्ट पदार्थ, कौन कौन से अपशिष्ट पदार्थ, जैसे मोलासस। मोलासस क्या होता है, जब गन्ने से शुगर बनती है, है ना, जब गन्ना होता है ना, गन्ना, गन्ने से जब हम शक्कर बनाते हैं, ये तो पता है ना गन्ने से शक्कर बनती है। मैम बोलेंगे वाह मैम आज आपने एक नई बात बताई, गन्ने से शक्कर बनती है, है ना। शक्कर बनती है तो इसमें कुछ अपशिष्ट पदार्थ निकलता है, मतलब एक ब्लैक कलर का पदार्थ निकलता है जिसको बोलते हैं मोलासेस। आजकल तो मोलासेस का भी यूज किया जाता है ब्राउन शुगर की फॉर्म में। हालांकि ब्राउन शुगर कोकोनट, अ, शुगर भी होती है, है ना, गुड़ को भी ब्राउन शुगर में गिना जाता है, लेकिन एक ब्लैक कलर का टार जैसा, है ना, टार मतलब वही पेट, अ, डीजल टाइप का एक पदार्थ निकलता है जिसको हम कहते हैं मोलासेस। ठीक है, आजकल मोलासेस को भी उपयोग किया जाता है, है ना, वो ऐसे वेस्ट नहीं है पूरा, लेकिन यूज में लेते हैं उसको कई जगहों पे बहुत कम क्वांटिटी में। ठीक है, तो मोलासेस पे उग जाते हैं ये, जंतु खाद पे उग जाएंगे, मतलब कि आप अगर जो एनिमल है उनका वेस्ट, पॉटी वॉटी है आपके पास जंतुओं की, तो उनको भी आप खाद बना के इनको उगा सकते हो। पनीर के पानी में उग जाएंगे, ठीक है, पनीर का बचा हुआ जो आपने पनीर बनाया है उसका पानी उसमें, क्योंकि इनको तो बस मीडियम चाहिए, इनको तो संवर्धन माध्यम चाहिए जो इनके लिए आवश्यक है, वो कैसा भी हो। कागज और पल्प, ठीक है, कागज की लुगदी हो या पौधों से निकला हुआ पल्प हो या कागज का ही पल्प हो, उस पर भी उग जाएंगे। अपशिष्ट सीवेज, सीवेज का मतलब घरों से निकली जो गंदगी है, फैक्ट्रियों से निकली जो गंदगी है, जिसमें खाने पीने की पानी, सब्जियों का पानी है ना, काफ़ी वेस्ट निकलता है घर से, अ, उसमें सीवेज जो है, जो हमारे लिए वेस्ट होता है पानी, उनमें भी उग जाते हैं, इसमें सब में उग जाते हैं। तो भाई कोई कुछ करना ही नहीं पड़ रहा आपको। जो, अ, चीज़ें हम गायों में इतनी लंबी लंबी व्यवस्थाएं कर रहे थे वो नहीं करनी पड़ेगी।
फिर क्या है, यह पारंपरिक फसलों की अपेक्षा कम स्थान घेरती है। जैसा कि मैंने कहा बड़े बड़े खेत चाहिए फसलें उगानी है तो, गायों को रखना है तो कम से कम 2000 स्क्वायर फीट का तो आपको चाहिए ही चाहिए एरिया, है ना। मकान एक दो तीन चार रूम बन जाए, एक हॉल बन जाए, इतना बड़ा एरिया तो आपको चाहिए उन गायों को रखने के लिए। उसके कंपैरिजन में इनको क्या चाहिए, वो बोलते हैं ना सिर्फ दो गज जमीन। डायलॉग सुना ही आपने कि आदमी को क्या चाहिए, सिर्फ दो गज जमीन, मरने के बाद तो वही चाहिए। ऐसे इनको रहने के लिए एक पेट्री डिश चाहिए जो मुश्किल से कितने की आती होगी, है ना, सौ पचास रुपए की आती होगी। और लैब में तो बड़े-बड़े कंटेनर होते हैं, उनमें आप इनको उगा सकते हैं। तो भाई जगह भी कम चाहिए, लैब में ही उग जाएंगे ये तो कहीं जाना ही नहीं पड़ेगा। वह पोषकों के सांद्रित स्रोत होते हैं, कम जगह भी चाहिए और हमें पोषकों के सांद्रित स्रोत का मतलब न्यूट्रिएंट बहुत सारे हैं इसमें, प्रोटीन तो है ही, साथ में हमने देखा इसमें वसा भी है, विटामिन भी है, खनिज भी है, बाकी चीजें भी हमें मिल जाती है। इसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक व बेहतर गुणवत्ता होती है, ठीक है। प्रोटीन की जो मात्रा है वो तो अधिक है ही, बहुत ज्यादा मात्रा में प्रोटीन है, प्लस गुणवत्ता भी नॉर्मल प्रोटीन जो हम गायों से या दालों से लेकर आ रहे हैं, सब्जियों से लेकर आ रहे हैं, उनके कंपैरिजन में बहुत अच्छा है। आपको पता ही है कि मैक्सिमम एल्गीज जो हैं वो प्रोटीनस होती है, सेलुलोज होता है उनमें, है ना, सेल्यूलोज की बनी मेम्ब्रेन होती है या प्रोटीन की लेयर होती है, तो प्रोटीन की मात्रा बहुत ज़्यादा है उनमें। प्रतिकूल मौसम, पर्यावरण परिस्थितियों का इनके उत्पादन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, कोई प्रभाव नहीं पड़ता। वहां पे हम क्या कर रहे थे, हमने जब वो कुक्कुट पालन और वो पशुपालन किया था तब आपने देखा था कि प्रतिकूल व पर्यावरण परिस्थितियों में उनके ऊपर टीन शेड होना चाहिए, है ना, सर्दी से बचने के लिए उनके पास गरम गरम सिगड़िया विगड़िया लगानी पड़ेगी, बीमार हो जाए तो आपको उसका चेकअप कराना पड़ेगा। ये बीमार तो हो नहीं सकते, ये तो खुद दूसरों को बीमार करते हैं, ये क्या बीमार होंगे। तो भाई ऐसे खर्चे भी आपके बच जाएंगे और परिस्थितियों का इन पे कोई असर नहीं होगा, सर्दी हो, गर्मी हो, बारिश हो, उगा लो इनको, इनका उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये तो वैसे ही लैब में उग रहे हैं, ठीक। तो ऐसी परिस्थितियों का इनके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सूक्ष्म जीवों को आनुवंशिक अभियांत्रिकी द्वारा आसानी से स्थानांतरित किया जा सकता है। आनुवंशिकी अभियांत्रिकी बहुत बार वर्ड आ गया है अब तो, जेनेटिक इंजीनियरिंग, जिसमें हम जीन्स के साथ खेलते हैं, जीन्स के साथ मैकेनिकल सपोर्ट देकर उसको मॉडिफाइड करते हैं, ठीक है। तो सूक्ष्म जीवों को क्या कर सकते हैं हम, जेनेटिक इंजीनियरिंग का यूज करके स्थानांतरित भी कर सकते हैं कि मान लो ये प्रोटीन मुझे, मान लो कोई स्पेशल टाइप का प्रोटीन ईस्ट में मिल रहा हो और ईस्ट में कोई जीन है जो उस प्रोटीन को बना रहा हो, तो मैं उस जीन को ईस्ट में से निकाल के मैं बैक्टीरिया में डाल दूंगी, क्योंकि बैक्टीरिया ईस्ट के कंपैरिजन में हो सकता है अच्छे से ज़्यादा तेजी से वृद्धि कर रहा हो, उधर से जीन निकाल के इधर डाल दूंगी, लो आप बनाओ, है ना। तो स्थानांतरण भी क्या है भाई, रूपांतरण या स्थानांतरण भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम क्या कर सकते हैं, इनको रूपांतरित कर सकते हैं, मॉडिफाइड कर सकते हैं या स्थानांतरित भी कर सकते हैं, ट्रांसफर भी कर सकते हैं किसी चीज को। नेक्स्ट है, इसके उत्पादन में अपशिष्ट पदार्थों का प्रयोग होने के कारण यह पर्यावरण प्रदूषण से बचाता है। वो अपशिष्ट पदार्थ जो हम फेंक रहे हैं, इधर उधर डाल रहे हैं, पॉल्यूशन फैला रहा है, उसी को हम अगर इसका उत्पादन करने में यूज कर ले कर लें तो हमारा जो अपशिष्ट पदार्थ है वो पर्यावरण को दूषित भी नहीं कर रहा है, उसका यूज हो रहा है। एक तरह से हम क्या कर रहे हैं, उसको रीयूज कर रहे हैं। आजकल पर्यावरण का जो है यही नारा है, रिसाइकल, रीयूज, रिड्यूस, ठीक है। तो ये जो है ये भी इसमें हेल्पफुल है। ये जो अभी हम लाभ पढ़ रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको बुक में इतने नहीं मिलेंगे, बहुत सारे मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा लिखे हैं क्योंकि ये क्वेश्चन आता है, एकल कोशिका प्रोटीन और उसके लाभ, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा, या तो स्मॉल आंसर्स में मिल जाएगा छोटे वाले में, या लॉन्ग में मिल जाएगा, या ऑब्जेक्टिव में मिलेगा, आएगा ज़रूर इससे क्वेश्चन, ठीक है। इनमें से कुछ ना कुछ आपको ज़रूर मिलेगा। और कॉम्पिटिशन में तो खैर इनकी बात ही अलग है। पशुपालन जैसे नैतिक रूप से विवादास्पद विषयों से बचा जा सकता है, ठीक है। पशुपालन जो हम करते हैं, हम कहते हैं कि आप जो है, कई लोगों को है ना सॉफ्ट कॉर्नर होता है कि है ना पशुओं को ऐसे बांध के रखते हैं, बेचारों को ठंड भी लगती होगी, गर्मी भी लगती होगी, है ना, बेचारों से जो है वो खेत जुतवाते हैं। ऐसा जो विवादास्पद मतलब कि लोगों की जो थिंकिंग है, नैतिकता तो समझते ही है, एथिक्स जो हमारे हैं, एथिक्स, अब नैतिकता वही सोशलिज्म जो मैंने अभी कहा कि एक सॉफ्ट कॉर्नर हमारे मन में होता है कि नहीं हमें जानवरों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए, है ना, कई लोगों को, तो भाई उससे आप बच सकते हैं, आपको कुछ करना ही नहीं है, इनको हम कोई नुकसान तो पहुंचा नहीं रहे हैं सूक्ष्म जीवों को, बस उगा ही तो रहे हैं, बाकी कुछ हमें करना नहीं है इनके साथ, तो इससे भी आप बच सकते हैं। अब बात कर लेते हैं उदाहरणों की, ठीक है। तो यहाँ से आपके जो शुरू हो रहे हैं वो एग्जाम्पल शुरू हो रहे हैं, चाहे तो लिख दीजिए। एग्जाम्पल्स आपसे पूछ ले तो अब एग्जाम्पल की कड़ियां शुरू हो रही है। सबसे पहला और फेमस नाम जो है वो है स्पाइरुलिना। स्पाइरुलिना कुछ नहीं है, एक प्रकार का साइनोबैक्टीरिया है, यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी है। अब ये तो आपको पता ही होगा, साइनोबैक्टीरिया को ही ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं, ठीक है। तो ये एक ब्लू ग्रीन एल्गी है, यह एक नील हरित शैवाल है जो प्रोटीन का अच्छा स्रोत है, ठीक है। बहुत नाम है इसका, इसके इसमें प्रोटीन की मात्रा अच्छी होती है तथा इसकी वृद्धि तेजी से होती है और बहुत स्पीडली क्या करता है, ग्रो भी करता है।
स्टार मार्क लगा रही हूं क्योंकि नीट में क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, स्पाइ-, ये स्पाइरुलिना पे कि स्पाइरुलिना एक एकल कोशिका प्रोटीन है और नीचे चार ऑप्शन, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, फिर ऐसे ऐसे करके कुछ और थे, ठीक है। एक बार उल्टे तरीके से पूछा हुआ है कि स्पाइरुलिना का उपयोग है, तो उसमें चार ऑप्शन थे, उसमें था एकल कोशिका प्रोटीन, सीएसपी। भाई इसका शॉर्ट फॉर्म भी याद रखें सीएसपी, क्योंकि कई जगह सिर्फ सीएसपी लिखा होता है, ठीक है, तो वो दोनों चीजें आप ध्यान रखें। ये देखो, ये रहा स्पाइरुलिना, मार्केट में धमाधम से मिलता है, ग्रीन कलर का होता है क्योंकि ब्लू ग्रीन एल्गी है, ठीक है। तो ये जो है स्पाइरुलिना की बॉटल है, ऐसा कुछ गोलियां भी आती हैं इसकी और पाउडर फॉर्म में भी आता है। प्रोटीन की बहुत रिच सोर्स, जिनको डिजीज होती है या प्रोटीन की बहुत ज़्यादा कमी होती है, हम तो इतना यूज़ नहीं करते, लेकिन फॉरेनर जो होते हैं यानी कि फॉरेन कंट्रीज़ में बहुत ये खाया जाता है, फांकियाँ मारते होंगे इनकी, है ना। <laughs> हम तो भाई गुटखा खाने से ही हमें फुर्सत नहीं मिल रही, प्रोटीन कहाँ खाएंगे हम, ठीक है। तो भाई अच्छी चीज़ें खाते हैं वो, हमें भी अच्छी चीज़ें ही खानी है, ये गुटखा वुटखा नहीं खाना है। गाँव में देखा होगा आपने, है ना, वो गुटखा खाते हैं ऐसे पीस पीस के, वो कुछ एक पाउडर जैसा नाक में लगाते हैं, सूंघते हैं, नासका जिसको कहते हैं। तो भाई ये प्रोटीन है। और ये जो है, ये साहब जो है, ये क्या है भाई, ये है माइक्रोफिलस, ठीक है, ये एक माइक्रोबैक्टीरिया है, इसका भी यूज करेंगे, अभी इसके भी दर्शन करवाएंगे, इसका भी पाउडर बना दिया। ये बैक्टीरिया है, देखो इसको, इसको भी हम एज अ प्रोटीन क्या करते हैं, उगाते हैं। क्या करते हैं वो तो आपको समझ आ ही गया होगा भाई। पेट्री डिश लेनी है आपको, उसके अंदर जो भी आपको स्पाइरुलिना लेना है या माइक्रोफिलस लेना है उसको रख देना है। बैक्टीरिया है, अपने आप क्या करेगा, ग्रो करेगा, उसको माध्यम मिल ही रहा है, बस ये बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा। फिर आप इसको निकाल कर और फिर प्रोसेस कर कर इससे पाउडर बना लो या गोलियां बना लो, जैसे भी आपकी मर्जी है, सुखा कर उसको, मशीनरी तो लगेगी थोड़ी बहुत, ठीक है। और ये तो एल्गी है, ये तो समुद्र में मिलता है, ठीक है। चलिए, क्लोरेला नामक हरा शैवाल भी प्रोटीन से समृद्ध है। ये जो एग्जाम्पल आ रहे हैं ये सब येलो येलो कर रखे हैं मैंने, इनको डर्टी फेलो बना रखा है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ भी नहीं छोड़ना है इसमें। क्लोरेला जो है वो भी इसी काम में आता है, क्लोरेला की भी फोटो बताएंगे, इसको भी इज्जत देंगे, रेस्पेक्ट देंगे, आराम से देखेंगे अभी। उसके बाद है ईस्ट एक्सट्रैक्ट। ईस्ट एक्सट्रैक्ट क्या होता है, ईस्ट का निष्कर्ष, ठीक है। ईस्ट को हमने उगाया, फिर उसको मशीन में घुमा देंगे, है ना, ग्राइंडर के अंदर, मिक्सर के अंदर, बूम बूम बूम, फिर वो पिस जाएगा, फिर उसको छान लेंगे तो उसका जो निकलेगा छनन, फिल्ट्रेशन, उसको एक्सट्रैक्ट कहते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, है ना। मिक्सर में नहीं घुमाते, मैम थोड़ा सा इमोशनल हो गई घर के कामों से, वो आपको पता ही है, अलग-अलग मशीनें आती हैं, ठीक है। मिक्सर तो मैम ने आपको समझाने के लिए कह दिया, हालांकि वो एक प्रकार का ग्राइंडर या मिक्सर ही है, लेकिन लैब में है तो फिर हम उसे घर वाला मिक्सर कह दे तो उसकी बेइज्जती हो जाती है, ठीक है। ईस्ट एक्सट्रैक्ट में विटामिन प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। ये फोटो आपको परेशान कर रहा होगा, लेकिन ये फोटो बहुत मजेदार है, अभी आपको बताते हैं। मिथाइलोफिलस, जो कि मैंने आपको आगे फोटो बताया था जिसका बैक्टीरिया का, मिथाइलोफिलस मिथाइलोट्रोपस, ये पूरा एक ही नाम है, दो भाई नहीं है ये, ठीक है, एक ही है ये, है ना, राम श्याम नहीं है ये, दोनों मिलाकर एक है। मिथाइलोफिलस मिथाइलोट्रोपस, एक उसका जीनस होगा और एक उसकी स्पीशीज होगी, ठीक है। चलिए, तो ये क्या है, ये इससे एक प्रकार का जो प्रोटीन बनता है उसको एक नाम दिया हुआ है प्रोटीन। ऐसे पाउच में आता है ये, दिख ही रही होंगी आपको गोलियां, लेकिन आप ज्यादा इमोशनल ना हो क्योंकि ये आपके खाने लायक नहीं है। ये किसको खिलाया जाता है, एनिमल्स को, एनिमल फीड है ये, ठीक है, एनिमल का खाना है, हमारा नहीं है, हमें नहीं खाना चाहिए। आपने देखा हो मछलियों को वो दाने डाले जाते हैं, मैं ये नहीं कह रही कि वो ये है, लेकिन उसमें भी ये मिलाया जाता है। गायों के लिए, है ना, जो पशु हैं जितने भी, उनको जो है प्रोटीन देने के लिए, क्योंकि उनको अच्छा दूध दिलाना है तो उनको उनको अच्छा खाना भी देना पड़ेगा, तो घास वास के साथ ये प्रोटीन भी खिलाया जाता है। हमारे यहाँ पे भी, इंडिया में भी खिलाते हैं, लेकिन वही इतना फेमस नहीं है। हम लोग तो घास और दालों और चनों से ही काम चला लेते हैं, लेकिन फॉरेन में क्योंकि दाल चने इतना उनके पास है नहीं फसल, तो फिर वो प्रोटीन का यूज़ करते हैं। लेकिन धीरे धीरे इसकी जो क्वांटिटी है या यूज़ है वो कम हो गया। हम क्यों नहीं खाते, ये सवाल अगर किसी के मन में आ रहा हो, वो इसीलिए नहीं खाते क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा न्यूक्लिक एसिड है, है ना, आपको पता ही है ये बैक्टीरिया से बना हुआ है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में न्यूक्लिक एसिड है और अगर आप इसे खाएंगे तो आप में ये बहुत सारे साइड इफेक्ट करेगा। एक दो बार खाने से शायद कुछ नहीं हो, लेकिन वही लॉन्ग टर्म इफेक्ट जो है इसके साइड इफेक्ट वो खतरनाक है, डेंजरस है ये ह्यूमंस के लिए, इसीलिए ह्यूमंस को नहीं खिलाया जाता, ठीक है, बाजार से ले मत आना, एनिमल फीड है ये, ठीक है। तो क्या है भाई, ये वाले जो महाशय है, इन एक जीवाणु है, बैक्टीरिया है, ये तो हमने बता ही दिया। से पहला, इसको याद इसलिए रखना है क्योंकि भाई सबसे पहला बना हुआ है, सबसे पहला वाला जो एकल कोशिका प्रोटीन है वो क्रेडिट गोज टू मिथाइलोफिलस, ठीक है। से पहला एकल कोशिका प्रोटीन जिसका नाम है प्रोटीन, इसको भी याद रखना है, प्राप्त किया गया था। इसे एक पशु खाद्य पूरक, ठीक है, एनिमल फूड के रूप में काम में ले रहे हैं हम, बेचा गया, ठीक। लेकिन बाद में इसकी जो है वो कम हो गई, क्योंकि जैसे मैंने कहा ये ह्यूमंस को तो नुकसान पहुंचाता ही है, एनिमल्स को भी अगर आप लॉन्ग टाइम तक इसको देंगे तो उनको भी, भाई है तो वही गाय भी मैमल है, हम भी मैमल है, है ना, उनमें भी वही कोशिका है, हमें भी वही कोशिका है, तो उनको भी ये कुछ हद तक नुकसान पहुंचा रहा था। डाइजेशन उनका, आपका डाइजेस्टिव ट्रैक खराब कर देता है। और धीरे धीरे अगर आप लंबे समय तक उनको भी सिर्फ यही दें तो पशुओं को भी क्या करेगा, ये इफेक्ट करेगा।
चलिए, ये है भाई क्लोरेला। वैसे आपने क्लास इलेवेंथ में इनके दर्शन कर लिए होंगे, क्योंकि वहां पे क्लासिफिकेशन में क्लोरेला आता है, सबसे छोटा एल्गी है ये, स्मॉलेस्ट एल्गी है ना एल्गी किंगडम में। तो भाई ये क्लोरेला है, बहुत छोटा होता है ये, ज़ीरो पॉइंट टू माइक्रो म्यू के बराबर, ठीक है, बहुत छोटा। और ये उसका पाउडर, सबके पाउडर बना दिए। इसका भी ग्रीन कलर का दिख रहा है क्योंकि ये ग्रीन एल्गी है, है ना, इसका भी ऐसा ग्रीन कलर का पाउडर है। आपके लिए चम्मच भर के लाई हूँ, चाहो तो पी लो। किसी को लग रहा होगा ये तो होली के कलर है मैम, होली <laughs> कब है होली, होली तो गई मैम, दिवाली आने वाली है। चलिए, और उससे पहले क्या आने वाला है, गणपति बप्पा मोरिया आने वाला है। अच्छा, इसकी बायोमास उत्पादन व वृद्धि की तीव्र दर के कारण 250, मैंने कहा था फैक्ट बताऊंगी आपको, ठीक है, इस फैक्ट को जरा ध्यान में रखें। वैसे कहीं पूछा नहीं जाता लेकिन लिखोगे तो अच्छा रहेगा, फैक्ट बताना है क्योंकि, और इस, इस पॉइंट को अगर आप वहां पे भी ऐड कर दोगे जहां पे हमने लिखा कि इनकी उत्पादन क्षमता बहुत अधिक है लाभ वाले में, तो भी बढ़िया रहेगा, थोड़ा इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा आपका, ठीक है। देखो 250 ग्राम सूक्ष्म जीव यानी कि पाव, हमारे यहाँ लोकल लैंग्वेज में इसको पाव बोलते हैं 250 ग्राम को, ठीक है। तो 250 ग्राम सूक्ष्म जीव प्रतिदिन 25 टन प्रोटीन का निर्माण कर सकते हैं, 25 टन, ठीक है, कर सकते हैं। जबकि इधर देखना भाई, वो ग्राम में है, ये किलोग्राम में है। 250 किलोग्राम की एक गाय एक दिन में मात्र 200 ग्राम प्रोटीन उत्पादन कर पाती है। जितना भी वो दूध दे रही है, सारे दूध में प्रोटीन ही प्रोटीन थोड़ी ना है, दूध में तो पानी भी होता है और बचा कुचा पानी आपका दूध वाला मिला देता है, है ना, आधा काम वो खत्म कर देता है। तो एक दिन में जो गाय दूध देती है उसमें सिर्फ 200 ग्राम प्रोटीन मिलता है आपको, वो भी आपको पूरा नहीं मिलता पूरे दिन के दूध में। आप तो कितना दूध पीते होंगे, एक गिलास पीते होंगे, दो गिलास पी लेते होंगे दिन में, और उसमें भी मैंने कहा दूध वाला अपना काम कर चुका है, ठीक। तो कंपैरिजन देख लो आप, बहुत ज़्यादा है, इसीलिए ये इतने इंपॉर्टेंट है। वो 25 टन और ये 200 ग्राम। ये प्रतिदिन की बात कर रहा है, यहाँ पे भी, इधर भी प्रतिदिन की बात कर रहा है, इधर भी प्रतिदिन, और फर्क आप देख ही रहे हो। मशरूम उत्पादन को भी एकल कोशिका प्रोटीन का प्रकार माना जाता है, है ना। मैंने कहा था कि भाई मशरूम वैसे बहुकोशिकीय है, आ, लेकिन आजकल मशरूम को भी एकल कोशिका प्रोटीन में गिन लेते हैं, ठीक है। मशरूम्स, सारे मशरूम्स नहीं खाए जाते, नीचे लिखा हुआ आ रहा हो कहीं, है ना, सारे मशरूम नहीं खा जाते, ऐसा नहीं कहीं लगा हुआ दिखे ओ मशरूम खा लो, है ना, तोड़ के, ऐसा नहीं है। थोड़े दिन पहले मैंने ग्रुप पे एक वीडियो डाला था मशरूम का, है ना, कि ये मशरूम होते हैं। तो वही ये जो है ऐसा नहीं करना, गलत काम।
विकसित देशों में प्रोटीन की अस्वीकार्यता, ठीक है भाई, प्रोटीन मैंने कहा कि इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं जो एनिमल में भी और ह्यूमंस तो खाना ही नहीं है ह्यूमंस को तो। अस्वीकार्यता मतलब उनको पता चला, देखो कोई चीज नहीं आती है मार्केट में तो लोग उसको धड़ाधड़ से यूज करते हैं, बाद में उसके साइड इफेक्ट पता चलते हैं। तो ऐसे ही पता चला कि प्रोटीन से जो है एनिमल को भी नुकसान हो रहा है, ह्यूमंस के साथ साथ एनिमल्स को भी इफेक्ट करते हैं, तो लोगों ने उसको यूज करना बंद कर दिया। के बाद फ्यूजेरिन, फिर हम नया सब जो है सब्स्टिट्यूट लेके आए हैं। ये क्या है? फ्यूजेरियम एक नाम कवक है, फंजाई है ये, से एक माइक्रो प्रोटीन कॉर्न, भाई कॉर्न ये वाला कॉर्न नहीं है, कॉर्न की स्पेलिंग जरा देख लें, प्राप्त किया गया। कहते हैं इसको कॉर्न ही है, है ना, क्योर्न नहीं कहते इसको, कॉर्न ही कहते हैं। क्या नाम है? माइक्रो प्रोटीन कॉर्न। किससे मिलता है ये भी इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई उसका हम सप्लीमेंट लेकर आए हैं, ठीक है। Micro प्रोटीन corn, Fusarium venenatum नाम का एक इसका जो स्पीशीज है, वेनेंटम, सॉरी वेनेंटम नाम का फ्यूजेरियम वेनेंटम, यहाँ पे पूरा नहीं लिखा हुआ है, आप नहीं लिखेंगे कोई चलेगा, आप फ्यूजेरियम लिख देंगे तो भी चलेगा, ठीक है। फ्यूजेरियम वेनेंटम नाम का एक कवक है, उसको, उस कवक को उगा के फिर उसके हमने चंक्स बनाए। ये देखो ये पैकेट है उसका, यहाँ पे आपको फोटो भी दिख रहा होगा। ये आपकी सोयाबीन वड़ी देखी है आपने, आजकल ऐड आता है फॉर्चून का, है ना, सोया चंक जिसको कहते हैं, है ना, सोया वड़ी, ऐसी मीट जैसी लगती है वो बॉल्स, वही है और कुछ भी नहीं है, वैसा ही है मतलब दिखता है, लेकिन ये कवक से बनाया हुआ है। और वो सोया वड़ी तो सोयाबीन से बनती है। सोयाबीन भी हम कहते हैं प्रोटीन का बहुत बड़ा स्रोत है, है ना, उसको नगेट्स बना के, उसकी टिक्की विक्की बना के आजकल बहुत फेमस है, है ना, सोया चाप, सोया वड़ी, मुंह में पानी आ रहा है सोया चाप का नाम सुन के, ठीक है। वैसा ही ये होते हैं, चंक्स होते हैं छोटे छोटे, फिर इनसे जो भी आप वैरायटी बनाना चाहो बना सकते हो। और ये ह्यूमंस भी खाते हैं, है ना, सबसे बड़ी स्पेशलिटी, वो तो ह्यूमंस खा ही नहीं सकते थे। इनको आप गला के एनिमल्स को दे दो और चाहो तो खुद टिक्की विक्की बना के खा जाओ, ठीक है। तो ये जो है ये इम्पॉर्टेंट इसीलिए भी है, प्रोटीन का हम सप्लीमेंट लेकर आ गए थे। तो देखा आपने कि कैसे एकल कोशिका प्रोटीन जो है वो इम्पॉर्टेंट है। और हाँ, ये भी क्वेश्चन जो है वो नीट में पूछा हुआ है, कहाँ लगा दूं यहाँ पे नीट का नाम लिख दूं क्या, ये वाला और स्पाइरुलिना वाला आ चुका है। और इधर से जो है इस इन साहब का भी नाम आया हुआ है, तो इसीलिए ये सब इम्पॉर्टेंट है। तो ज़्यादा कुछ था नहीं इसमें, मैंने कहा था बहुत इजी है। और इसी के साथ आज का हमारा जो लेक्चर है वो भी ख़त्म होता है। आई होप आपको मज़ा आया हो कुछ बातें करके आज खाने पीने की, और मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, अगली क्लास में। तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए।